कई सवाल मेरे चैनल पर आ रहे थे कि अगर मदर ब्रेस्ट फीड नहीं करा पा रही हैं, उनको breast milk नहीं बन पा रहा है, तो हमें बच्चे को क्या देना चाहिए। आपके इन सभी सवालों का जवाब देने के लिए आज मैंने ये वीडियो बनाया है और साथ ही इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो कि आपको जरूर पता होनी चाहिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि क्या आपने एक साल से पहले अपने बेबी को गाय का दूध पिलाया है या नहीं। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करूं ब्रेस्ट फीडिंग की, तो ब्रेस्ट फीडिंग जरूर जरूर अपने बेबी को आपको कराना चाहिए। ये बच्चे के लिए बेस्ट होती है। अगर आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराते हैं तो इससे बच्चे को बहुत सारे अच्छे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं जो कि बच्चे की अच्छी इम्यूनिटी बनाने में हेल्प करते हैं, बच्चे के वेट गेन में हेल्प करते हैं और मदर और बेबी का अच्छा बॉन्ड भी बनता है। इसके अलावा जो breast milk है, माँ का दूध है, वो बेबी के लिए पचाना भी आसान होता है और एक नेचुरल तरीका है। देखिए, माँ बेबी को दूध पिला रही है तो ये सबसे बेस्ट है। पर हाँ, कुछ ऐसे केसेस होते हैं जिसमें कि मदर बेबी को ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करा पा रही हैं, जैसे कि या तो उनको दूध बन ही नहीं रहा है, या फिर बन रहा है तो कम बन रहा है जो ये बच्चे के लिए सफिशिएंट नहीं है, काफी नहीं है, या फिर मदर वर्किंग है तो इसलिए वो बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करा रही है। पर जैसे मैंने बताया, अगर इन रीजंस की वजह से आप बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करा पा रहे हैं, मान लीजिए अगर कम है, तो breast milk को बढ़ाने के लिए कुछ डाइट है, चीजें जैसे कि दलिया है, दूध है और कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो कि आपके breast milk को बढ़ा सकती हैं। इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है कि क्या चीजें खाने से आपका breast milk बढ़ सकता है। एक आयुर्वेदिक पाउडर भी मैंने बताया था कि जिससे breast milk supply आप बढ़ा सकते हैं। वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो उसका लिंक मैंने यहाँ दिया है, आप वहां जाकर उसको चेक कर सकते हैं। पर ये चीज़ जरूर बोलना चाहूंगी कि अगर आपको breast milk कम बन रहा है तो एकदम से पिलाना नहीं छोड़ना चाहिए। जितना भी बन रहा है थोड़ा बहुत बच्चे को जरूर पिलाइए, क्योंकि वो बच्चे के लिए बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर मैं आपको क्लियर करना चाहूंगी कि जब आपका बेबी जीरो मंथ से लेकर ट्वेल्व मंथ्स तक का होता है, यानी कि एक साल तक का, इस टाइम में आप अपने बेबी को कोई भी एनिमल, किसी भी जानवर का दूध नहीं पिलाइए, क्योंकि वो बेबी के लिए पचाना बहुत मुश्किल होता है। यहाँ पर मैं बात करना चाहूंगी Cow Milk की, गाय के दूध की। गाय का दूध बहुत अच्छा है, मैंने कभी नहीं बोला कि गाय का दूध अच्छा नहीं है, पर Cow Milk में प्रोटीन ज्यादा होता है जो कि बच्चे के लिए पचाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। एक साल के बाद आप बेबी को पिलाइए। अगर आप एक साल से पहले पिलाते हैं तो इससे बेबी जो है वो दूध अच्छे से पचा नहीं पाएगा और कई बार बच्चे को लूज मोशन हो जाते हैं, कुछ इन्फेक्शन हो जाता है जो कि बच्चे को बहुत परेशान करता है। कुछ ऐसे केसेस भी हुए हैं, मेरे सामने की बात है कि उन्होंने मुझे बोला था कि मैं अपने बच्चे को गाय का दूध पिलाती हूँ या पिलाता हूँ, और उसके बाद अचानक से ही बेबी की तबीयत इतनी खराब हो गई कि उनको बेबी को एडमिट कराना पड़ा। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि हर बच्चे को ही एडमिट कराना पड़ता है, कुछ ऐसे केसेस होते हैं जिसमें कि बच्चे को आसानी से पच जाता है, पर आप अपने बेबी के साथ रिस्क क्यों ले रहे हैं? रिस्क बच्चे के केस में कोई नहीं लेना चाहता है, जबकि बच्चा इतना छोटा है। एक साल से छोटे बच्चे को आप ये दूध देंगे और बच्चा नहीं पचा पाएगा तो बच्चा ही परेशान होगा। इसीलिए अच्छा होगा कि जब आपका बेबी एक साल का हो जाए उसके बाद से आप गाय का दूध स्टार्ट करें।
तो फिर बच्चे को शुरुआत के एक साल में कौन सा दूध दें? देखिए, अगर माँ को दूध नहीं बन रहा है या कम बन रहा है तो ऐसे केस में आप शुरुआत के एक साल में बच्चे को Formula milk दे सकते हैं। अब जो Formula milk होता है वो इस तरीके से प्रिपेयर किया जाता है कि जो breast milk होता है उसमें जैसे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, जैसे कि प्रोटीन है, विटामिन है, मिनरल्स हैं, तो उसी की तरह से उसको Formula milk को प्रिपेयर किया जाता है ताकि बेबी के लिए वो हेल्पफुल हो और बेबी को वो सारे न्यूट्रिएंट्स मिल पाएँ जो कि breast milk में होते हैं। तो उसी की तरह से उसको बनाया जाता है, पर ऑब्वियसली बेस्ट जो है maa ka doodh ही होता है। पर जैसे मैंने बताया जो केसेस हैं जैसे कम बन रहा है या नहीं बन रहा है, उस केस में आपको Formula milk देना चाहिए। Formula milk में जो प्रोटीन होता है उसको बच्चे आसानी से पचा सकते हैं। Formula milk में प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो कि आपके बेबी के ग्रोथ के लिए ज़रूरी होते हैं। पर हाँ, ये चीज़ माइंड में बिल्कुल मत लाइए कि Formula milk देने से बच्चे का वेट अच्छे से बढ़ता है। कई बार ऐसे कमेंट्स भी मेरे पास आते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ऐसी गलती मत कीजिएगा कि माँ को अच्छे से दूध बन रहा है पर आप बच्चे का वजन बढ़ाने के लिए उसको सिर्फ Formula milk दे रहे हैं, ये चीज़ आपको नहीं करनी है। अब बात करते हैं टिप्स की। जब आप बेबी को Formula milk दे रहे हैं तो आपको कुछ चीजें हमेशा ध्यान में रखनी है। अगर आपको अपने बेबी में जो चीजें मैं बताने वाली हूँ वो दिखाई दे रही हैं Formula milk देने के बाद, तो इसका मतलब है कि Formula milk बेबी को सूट नहीं हो रहा है और आपको दूसरा Formula milk जो है बेबी को देना चाहिए, यानी कि Formula milk आपको चेंज कर देना है। अगर आप अपने बच्चे को Formula milk देना आपने स्टार्ट किया और अचानक ही जैसे जब से आपने Formula milk देना स्टार्ट किया, आप ऑब्जर्व कर रहे हैं कि उसके बाद बच्चे को पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो रही हैं, जैसे कि या तो बच्चे को कब्ज हो गया या बच्चे को लूज मोशन हो गए, बच्चे को गैस ज्यादा बन रही है, बच्चे को पेट में दर्द ज्यादा हो रहा है, यानी कि बच्चे को वो Formula milk सूट नहीं कर रहा है। इसके अलावा अगर आपको बेबी के स्किन में किसी तरह के एलर्जी साइंस दिखते हैं, यानी कि बच्चे की स्किन एकदम से रेड पड़ गई है, स्किन में लाल लाल दाने हो गए हैं, रैशेज हो गया है, तो ये भी एक साइन है कि वो Formula milk जो है बच्चे को सूट नहीं हो रहा है। नेक्स्ट, अगर Formula milk देने के बाद बच्चे को कॉलिक लग रहा है आपको, यानी कि बच्चा अचानक से बहुत तेज रोने लग जाए, तो ये भी एक साइन है कि शायद बच्चे को Formula milk सूट नहीं कर रहा है। इसके अलावा अगर आप बच्चे को Formula milk दे रहे हैं और बच्चे का वजन जो है हर महीने जो बढ़ना चाहिए शुरुआत के एक साल में, वो बढ़ नहीं रहा है, बल्कि बच्चे का वजन कम हो रहा है या बच्चे के पेट में दर्द है, बच्चा बार-बार पैरों को पेट की तरफ लाके खींचता है और रोता रहता है, या फिर बच्चा बहुत ज्यादा वॉमिटिंग करता है Formula milk पीने के बाद, तो ये भी आप देख के पता लगा सकते हैं कि Formula milk बेबी को सूट नहीं कर रहा है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि अगर maa ka doodh कम बन रहा है या नहीं बन रहा है तो शुरुआत के एक साल में बच्चे को आपको कौन सा दूध पिलाना चाहिए। अगर अभी भी आपका कोई सवाल है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। अगर हमारी videos आपके लिए हेल्पफुल हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.